सत्तर साल पहले हमने विजिवत रुप से एक नए रंग रुप के साथ सम्मिधान को अंगिकार किया था लेकिन साथ साथ अच्छविश नम्मिबर दर्द भी पहुँचाता है जब भारत की महान उच्च परंपराए हजारों साल की संस्कृतिक विरासत वसुध है कुटुम कम के विचार को लेकर के जीने वाली इस महान परंपरा उसे आज ही के 26 नम्मिबर के दीन मुंबई में आतंकवादी मनसुबों ने चलनी करने का प्रयास किया था मैं आज उन सभी हुतात्माओं को नमन करता हूँ साथ दसक पहले इसी सेंट्रल हॉल में कितनी ही पवित्र आवाजों की गुंज थी समिधान के एक एक अनुक्षेद पर बारी की से गहन चर्चा हुई तरक आए तथ्या आए विचार आए आस्थागी चर्चा हुई विश्वास की चर्चा हुई सपनों की चर्चा हुई संकल्पों की चर्चा हुई एक प्रकार से ये सदन ये जगा ज्यान का महा कुम्ब था और जहां पर भारत के हर कौने के सपनों को शब्दों में मढ़ने का एक भरपूर प्रयास हुआ था डॉक्टर रादेंदर प्रिशाथ डॉक्टर भीम राव बाबसाब आंडेकर सरदार वल्लभाई पतेल पंडित नहरू आचारे क्रपलानी जी मौलाना आजहात पुर्शतमदास चंडन सुचिता क्रपलानी जी हंसा मैता लडी कृष्ण स्वामी अयर एन गोपाला स्वामी आएंगर जौन मथाई अंगिनत ऐसे महापुरूष जिनोंने प्रतेक्ष और अप्रतेक्ष योगदान दे करके हमें इस महान विरासत हमारे हाथों में सुप्रत की है आज के इस अवसर पर मैं उन सभी महान विवूतियों को स्मरन करता हूँ और उनका आदर पुर्वक नमन करता हूँ आज अपनी बात की शुरुआत मैं आप सभी को बाबा साब अंबेर करने 25 नवंबर 1949 सम्मिधान अंगिकार करने के एक दिन पुर्वा अपने आखरी भाषन में जो बाते कही थी उसका जुरूर ना करना चाहूँगा बाबा साब ने देश को याद दिलाये था कि भारत पहली बाद 1947 में आजाद हुआ है या फिर 26 जनवरी 1950 को गंतंत्र बना ऐसान नहीं है भारत पहले भी आजाद था और हमारे हां अनेक रिपब्लिक भी थे और उना ने आगे व्यथा बेट से की थे लेकिन अपनी ही गल्पियों से हमने अतीत में आजादी भी खोई है और रिपब्लिक करेक्टर भी गवाया है ऐसे में बाबा सामने देश को चेताते हुए पूछा था कि हमें आजादी भी मिल गई गनत्तन पर भी हो गई लेकिन क्या हम इसको बनाए रख सकते हैं क्या अतीत से हम सबक ले सकते हैं आज अगर बाबा साब होते तो उनसे अधित प्रसनता शाहिद कीसी को होती क्योंकि भारत ने इतने वर्षों में न केवल उनके सवानों का उत्तर दिया है बलकि अपने आजादी को लोक्तंत्र को और सम्रुद और ससक्त किया है और इसलिए आज के इस अफसर पर मैं आप सभी को बीते साथ दसक में समिधान की भावना को अक्षुन रखने वाली विधाई का कारपाली का और न्याई पाली का के सभी साथियों को गवरोपुरुद समरन करता हूं नमन करता हूं मैं विशेश का और पर एक सो तीस करोर भारत वस्यों के सामने नत्मस्तक हूं जिनोंने भारत के लोगतंत्र के प्रती आस्था को कभी कम नहीं होने दिया हमारे समिधान को हमेशा एक पवित्र गंथ माना गाइडिंग लाइक माना समिधान के सत्तर वर्ष हमारे लिए हर्ष उत्कर्ष और निस्कर्ष का कहां मीला जुला भाव लेकर के आये हैं हर्ष ये है कि समिधान की भावना अटल और अडिग रही है अगर कभी कुछ इस तरह के प्रयास हुए भी है तो देश वाज़ियों ने मिल करके उनको असभल किया है समिधान पर आच नहीं आने दी है पुतकर्ष इस बात को हम जुरूर रजिश्चा करते हैं कि हमारे समिधान की मजबूति के कारण ही एक भारत से इस भारत की तरफ हम आगे बढ़ पाए हैं हमने तमाम सुधार मिल जुल करके समिधान के दाइरे में रह करके किये हैं और निश्कर्ष ये हैं कि ये विशान और विविद भरा भारत प्रगति के लिए सुनहरे बविश्च के लिए नए भारत के लिए भी हमारे सामने सिर्फ और सिरफ समिधान समिधान की मर्यादाए समिधान की भावना यही एक मात्र रास्ता है हमारे समिधान हमारे लिए सबसे बड़ा और पवितर गरंत है एक ऐसा गरंत जिसमें हमारे जीवन झी हैं कि हमारी परंपराव, हमारे मान्यताव, हमारे व्यहवार, हमारे आचार, उन सब के साथ का समावेश हैं, साथ-साथ अनेएक चुनोतियों का समाधान भी है, हमारा समिधान इतना व्यापक इसलिए है, क्योंकि इसमें हमें बाहरी प्रकास के लिए अपनी खीड़कियां खोल और उसके साथ साथ भीतर का जो प्रकास है उसको भी और अधिक प्रज्वलित करने का अवसर भी दिया है आज इस अवसर पर जब हम कहेंगे तो मैं एक बात दोहजार चवदा में लाल कीए के प्राचीज से जो मैंने कही थी उसको दोहराओं का समिधान को अगर दो सरल सब्दों में कहना है सरल भाषा में कहना है तो कहूंगा डिगिनिटी फर इंडियन एंड यूनिटी फर इंडिया इनी दो मंत्रों को हमारे समिधान ने साकार किया है नागरिक की डिगिनिटी को सर्वोच्च रखा है और संपूर्ण भारत की एकतावरा खंड़ता को अक्षुन रखा है हमारा समिधान वैश्विक लोग संत्र की सर्वोच्च उपलब्दी है यह न केवल अधिकारों के प्रती सजग हैं बलकि हमारे कर्टव्यों के प्रती जागरुग्गी बनाता है एक द्रस्टी से हमारा समिधान दुनिया में सबसे अधिक पंथ निर्पेश है हमें क्या करना है कितने बड़े सपने देखने हैं और कहां तक पहुचना है इसके लिए किसी भी प्रकार की बंदिस नहीं है समिधान में ही अधिकार की बात है और समिधान में ही कर्टव्यों के पानन की अपेश्चा है क्या हम एक ब्यक्ति के तौर पर एक परिवार के तौर पर एक समाच के तौर पर अपने कर्टव्यों को ले कर उतने ही गंबी हैं जितना की हमारा सम्विदान, हमारा देश, हमारे देश्वासियों के सपने हम से अपेक्षा करते हैं जैसा कि राजेंदर बाबु जी ने कहा था कि जो Constitution में लिखा नहीं है उसको हमें Convention से स्थापित करना होगा और यही भारत की विशेशता भी है बीते दसकों में हमने अपने अधिकारों पर बल दिया और वो आवश्चत भी था ठीक भी था क्योंकि समाज में ऐसी व्यवस्थाएं बन गई थी जिनके चलते एक बड़े वर्क को अधिकारों से वन्चित रखा गया था बिना अधिकारों से परिचे कराए इस बड़े वर्क को समानता समता और न्याय का एसाद दिया दिला पाना संभव नहीं था लेकिन आज समय की माँग है कि जब हमें अधिकारों के साथ ही एक नागरी से तौर पर अपने कर्तव्यों अपने दाइत्वा पर मंधन करना ही होगा क्योंकि दाइत्वा को निभाए बिना हम अपने अधिकारों को सुरक्षित नहीं रख सकते अधिकारों और कर्तव्यों के बीच का एक अतूट रिष्टा है और इस रिष्टे को महत्मा गांधी जी ने बहुत विशेश रुट से बखुभी समझाया था आज जब देश हुजबापु के एक सो पचासवी जैनती का पर्व मना रहा है तो उनकी बातें बहुत प्रासंगी हो जाती है वो कहते थे राइट इस डूटी बैल परफॉर्म उन्होंने एक जगन लिखा भी था कि मैंने अपनी अनपड लेकिन समझदार मां से सिखा है कि सभी अधिकार आपके द्वारा सच्ची निस्टा से निभाए गए अपने कर्तव्यों से ही आते है पिछली सतावजी की शुरुवाती दसकों में जब पूरी दुनिया अधिकार के बारे में बात कर रही थी तब गांधी जी ने एक कदम आगे बढ़ते हुए कहा था आईए हम लोग नागरीकों के कर्तव्य यानि डूटीज अवा सिटिजन के बारे में बात करते है 1947 में युनिवस्टो के महा निरदेशर डॉक्टरल जूलियन हस्कले ने विश्व के साथ बड़े महनुभावों को बड़ी भाजी हस्कियों को एक पत्र लिखा था और उनसे मारदर्शन मांगा था और उन्होंने पत्र में पूछा था कि वर्ल्ड चार्टर ऑफ हुमन राइट ये बनाना है तो उससे आधार क्या हो और इस बारे में उन्होंने दुनिया के महानुभावों से अपनी राय मांगी था महत्मा गांधी के सी भागी थी लेकिन दुनिया के हर किसी ने जो अपनी प्राय दिया महत्मा गांधी का कुछ अलग था मात्पा जी ने कहा था उन्होंने जवाब दिया था कि हम अपने जीवन के अधिकार तभी अर्जित कर सकते हैं जम नागरी के तौर पर अपने कर्टब्यों को पूरी तरह से निभाएं एक प्रकार से कर्टब्यों में ही अधिकारों की रक्षा है इसकी वकालत महत्मा गांदी ने उच समय भी की थी जब हम दाइक्व की बात करते हैं कर्टब्य की बात करते हैं तो यह बहुत ही सामान्य जिम्मेदारिया है जिनको निभाने से एक राश के रुप में हमारे संकल सिद्ध होते हैं और हमें यह भी बहुत पर्ष्ट ज्यान देना होगा कि कर्टब्य और सेवा कभी कभी हम सेवा को ही कर्टब्य मान लेते हैं सेवा भाव संस्कार हर समाज के लिए बहुत एहमियत रखते हैं लेकिन सेवा भाव से भी कर्टब्य कुछ और है और उस पर कभ कभी कभी हमारा ध्यान नहीं जाता है। आप शड़क पर चल रहे किसी व्यक्ति को कहीं कोई मदद की जरूत है आप करते हैं। वो एक प्रकारते सेवा भाव है। यह सेवा भाव किसी भी समाज को मानोता को बहुत ससक्ता करता है। लेकिन करतब व्यभाव इस से थोड़ा अलग है। रोड़ पर किसी को तकलीब हुई आपने मदद की अच्छी बात है। लेकिन अगर मैंने ट्राफिक नियमों का पानन किया और कभी किसी को तकलीब न हो ऐसी विवस्ता का मैं हिस्सा बना। वो मेरा करतब जो है। अब जो कुछ भी कर रहे ह। उसके साथ एक सवाल जोड़कर अगर हम देखते हैं कि मैं जो कुछ भी कर रहा ह। क्या उससे मेरा देश मजबूत होता है कि परिवार के सदसे के नाते हम हर चीज वो करते हैं जिससे हमारे परिवार की शक्ति बढ़े हैं। उसी प्रकार से नागरी के नाते हम वो करें जिससे हमारे देश की ताकट बढ़े हैं। हमारा राष्ट सक्रिषाली हो एक नागरिक जब अपने बच्चे को स्कूल भेजता है तो माबाप अपना कर्तब भी निभाते हैं लेकिन वे माबाप जादुप्ता पुर्वत अपने बच्चे को मास्तुरुभासा सिखने का आगर रखते हैं तो वो एक नागरिक का कर्तब कर्ट बीनिभाते हैं देश्ट्षेवा का कर्ट बीनिभाते हैं मेरैरी इसलिए क्छोटी चुटी होती में कि अगर बुन-मुन पानी कि बचाता है कि अपना नागी कर्टब है नहि呢 कर लेता है कि अगर प्र 경찰 करनका का मैं पूरा लेता है कि जब तक देश के प्रतेगनागरुक के कितम है उसकी चेतना में सर्वों पर ही नहीं होंगे हमारे नागरिक कर्टब्य कहीं ने कहीं कमजोर होते चले जाएंगे और वो किसी ने किसी रूप में किसी दूसरे के अधिकार तो हानी पहुंचाते हैं और इसलिए औरों के अधिकारों की चिंता के लिए भी अपने कर्ट पर बल देना हम लोगों का दाई तो बनता है और जनप्रति के नादे हमारे जिम्मेवारी कुछ और अधीक होती हैं दोहरी होती हैं हमारे सामने Constitution values को मजबूत करने के साथ साथ खुद को भी एक आदर्श के रूप में प्रसूत करना यह हमारा दाई तो बन जाता है और हमें समाज में सारसक बदलाव लाने के लिए इस कर्तवे को भी निभाना ही होगा हमारी कोशिश होनी चाहिए कि अपने हर कारकम में हर बात्चीश में हम ड्यूटीज पर फोकस करें जनता के साथ समवाज करते समय जूटीज की बात करना हम न भूले हमारा सम्मिदान हम भारत के लोग से शुरू होता है बी दफीपल अफ इंडिया हम भारत के लोग ही इसकी ताकत हैं हम ही इसकी प्रेणा है और हम ही इसका उद्देश है मैं जो कुछ हूँ वह समाज के लिए हूँ देश के लिए हूँ यही करते विभाव हमारी प्रेणा का स्रोत है मैं आप सभी का आवान करता हूँ कि हम सब इस संकल्प शक्ति के साथ मिलकर भारत के एक जिम्मेदार नागरिक के तौर पर अपने करतवियों का पालन करें आईए अपने गणतत्रत को हम करतवियों से ओत प्रोत नई संस्रिपी की तरफ लेकर के जाएं आईए हम सब देश के नव नागरिक बनें नेक नागरिक बनें मैं कामना करता हूँ कि ये समिधान दिवस हमारे समिधान के आदर्सों को कायम रखने और रास्न निर्मान में योगदान देने के हमारी प्रतिविद्धता को बल दे हमारे समिधान निर्माताओं ने जो सपना देखा था उसे पुरा करने की हमें शक्ति दे और ये पवित्र धर्ति है जहां ये मन्थन हुआ था यहां पर उसकी गुंज है ये गुंज हमें अवश्य आशिरवाद देगी ये गुंज हमें अवश्य प्रेना देगी ये गुंज हमें अवश्य सक्ति देगी ये गुंज हमें अवश्य दिशा देगी इसी एक भावना के साथ मैं फिर एक बार आज समिधान दिवस के पवित्र मोके पर पुझ बाबा साब आम्मेर्कर को प्रणाम करता हूँ, समिधान निर्माताओं को प्रणाम करता हूँ और देश वाज्यों को बहुत बहुत सुप्वावना रिता हूँ, धन्यवाद